Good morning dear students, मैं आपका मेंटर Pragya Sharma स्वागत करता हूं कोही इंटरनेशनल स्कूल के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। और आज के वीडियो में आप मेरे साथ स्टडी करने वाले हैं यूनिट सेकंड बीहाइव जो बुक है अपन की, उस बुक के लेसन नंबर एट की, जिसका टाइटल था अपना रीच फॉर द टॉप। जैसा कि मैं पहले भी बता चुका था आपको, ये जो लेसन नंबर एट है ये दो भाग में डिवाइड है। फर्स्ट पार्ट है संतोष यादव के रूप में और सेकंड पार्ट है Maria Sharapova के रूप में। तो आज अपन chapter eight reach for the top इसके सेकंड पार्ट Maria Sharapova की स्टडी करने वाले हैं। क्लियर है? तो ये Maria Sharapova एक बहुत ही प्रसिद्ध टेनिस की खिलाड़ी। क्या है? Maria Sharapova एक बहुत ही प्रसिद्ध टेनिस की खिलाड़ी जिसने महिला विंबलडन टेनिस जो प्रतियोगिता होती है उस प्रतियोगिता में प्रथम स्थान प्राप्त किया और उस प्रथम स्थान को प्राप्त करते ही ये महिला टेनिस का जो क्षेत्र है उस क्षेत्र में संसार में नंबर वन पोजीशन पर आ गई। क्या हुआ? संसार में टेनिस के क्षेत्र में महिलाओं को लेकर नंबर वन पोजीशन पर आने वाली जो युवती है उसका नाम है Maria Sharapova. और आज इसी के बारे में अपन इस वीडियो में स्टडी करने वाले हैं। तो चलते हैं अपन चैप्टर की ओर, Maria Sharapova. क्लियर है? देखिए, आ रशियन गर्ल, एक रशिया की लड़की, आ रशियन गर्ल, एक रशिया की लड़की Maria Sharapova, जिसका नाम क्या है? Maria Sharapova है। Reach the summit of women's tennis, reached पहुंची थी समिट, समिट का मतलब शिखर या शीर्ष, कि रशिया की एक लड़की जिसका नाम है Maria Sharapova reach the summit of women's tennis, महिला टेनिस के शिखर पर पहुंची। When she was barely eighteen, जब वह महज, बरले मात्र या महज एटीन, अट्ठारह वर्ष की थी। अर्थात रशिया में पैदा हुई Maria Sharapova नाम की एक लड़की जब महज 18 साल की थी, वह महिला टेनिस के क्षेत्र में दुनिया में नंबर वन हो गई। As you read about her, as जैसे जैसे यू रीड अबाउट हर, आप उसके बारे में पढ़ते जाओगे, अर्थात जैसे जैसे आपको उसकी जीवनी का परिचय होता जाएगा, आप उसके बारे में स्टडी करते जाओगे। सी, तो आपको ये देखना है, ये आपको जांचना है, इस चीज़ का आपको अनुमान लगाना है, अपने दिमाग में इस चीज़ पर आपको विचार करना है। If you can draw a comparison, कि क्या आप ड्रॉ एंड कंपैरिजन, कोई तुलनात्मक स्थिति पैदा कर सकते हो? क्या आप तुलनात्मक स्तर को अपने दिमाग में ला सकते हो बिटवीन हर, Maria Sharapova के बीच में एंड संतोष यादव और संतोष यादव के बीच में। क्लियर है? जैसा कि मैं पहले भी बता चुका हूं, यूनिट एट टाइटल है reach for the top. Clear है? पहला पार्ट है संतोष यादव के रूप में और दूसरा पार्ट है Maria Sharapova के रूप में। तो राइटर जो है वो ये कह रहा है कि जैसे जैसे आप Maria Sharapova को अध्ययन करते जाओगे, संतोष यादव तो आपने पढ़ ही लिया है, जो जो कि एवरेस्ट पर चढ़ने वाली सबसे कम उम्र की महिला बनी और एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली महिला भी बनी, ये दोनों खिताब उन्होंने अर्जित किए। तो अब वो ये कहता है कि जैसे जैसे आप Maria Sharapova के बारे में पढ़ते चलोगे तो आपको एक तुलनात्मक स्थिति पैदा करनी है कि Maria Sharapova और संतोष यादव, इन दोनों महिलाओं में क्या तो समानताएं थीं, क्या असमानताएं थीं, इन्होंने किस प्रकार से अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाया और किस प्रकार से इन्होंने दुनिया में नंबर वन पोजीशन प्राप्त की। क्लियर है? तो चलते हैं अपन अपने चैप्टर की ओर, Maria Sharapova. क्लियर है? देखिए चैप्टर की फर्स्ट लाइन है जो इस प्रकार से है, यहाँ मैं उसको रीड करता हूँ। <clears throat> देखिए, there is something disarming, थोड़े से वर्ड मीनिंग ग्लॉजरी जो इस चैप्टर की है वो टिपिकल है, इसलिए पूरी तरह से अटेंटिव होकर के बैठना, एक एक वर्ड्स को पॉइंट आउट करूंगा, हिंदी अर्थ बताऊंगा, तो उस पर विशेष ध्यान देना। देखिए, there is something disarming, disarming, disarming का मतलब होता है मैत्रीपूर्ण, मित्रता जैसा। क्या होता है? मित्रता जैसा। कि there is something disarming about Maria Sharapova, कि Maria Sharapova के बारे में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ऐसी बात है जो मित्रता जैसी प्रतीत होती है। There is something disarming, कुछ ना कुछ मित्रतापूर्ण नजर आता है about Maria Sharapova, Maria Sharapova के बारे में। समथिंग एट ओड, और ये ओड, ओड का मतलब होता है असंगत। क्या मतलब होता है ओड का? असंगत, जिसे अपन कह सकते हैं मेल नहीं खाता, मेल नहीं खाता। क्लियर है ना? देखिए इस लाइन को कि समथिंग एट ओड, और कुछ असंगत सा भी नजर आता है, कुछ विचित्र सा, कुछ अजीब सा भी नजर आता है। With her ready smile, ready smile, ready smile का मतलब है यहाँ सामान्य मुस्कुराहट। क्या है? सामान्य मुस्कुराहट, मुस्कुराहट। विद हर रेडी स्माइल के उसके सामान्य रूप में मुस्कुराने की जो प्रक्रिया है, Maria Sharapova के सामान्य रूप में हमेशा प्रसन्नचित्त रहने की जो बात है, सामान्य रूप में जो स्माइल करने की बात है। And glamorous attire, glamorous, glamorous का मतलब होता है आधुनिक। क्या होता है? आधुनिक।
चकाचौंधपूर्ण। और अटायर, अटायर का मतलब होता है वेशभूषा। क्या होता है? वेशभूषा, जिसे अपन यहाँ कह सकते हैं पहनावा। क्या कह सकते हैं? पहनावा। क्लियर है? देखिए, समथिंग एट ओड, कुछ अजीब सा है, असंगत सा है, विद हर रेडी स्माइल, उसकी एक सामान्य सी मुस्कुराहट में, एंड ग्लैमरस अटायर, और उसकी आधुनिक वेशभूषा में, कि Maria Sharapova, इसके अंदर समथिंग डिजार्मिंग, कुछ मैत्रीपूर्ण सा नजर आता है, लेकिन कहीं ना कहीं एक बात है कि at odd with her ready smile and glamorous attire, इसकी आधुनिक वेशभूषा, इसका जो आधुनिक पहनावा है उस पहनावे में और इसकी रेडी स्माइल जो एक तत्परतापूर्ण मुस्कुराहट है, किसी भी व्यक्ति को देख करके एकदम खिल जाने की जो प्रक्रिया है उसमें थोड़ी असंगति सी लगती है, वो थोड़ी आपस में मेल सी नहीं खाती हैं। And that something in her, and और इन हर, इसमें समथिंग कुछ ना कुछ है कि इस लड़की में, Maria Sharapova नाम की लड़की जो ये युवती है, इसमें कुछ ना कुछ अजीब है, कुछ ना कुछ यूनिक अद्वितीय है। That lifted, जिसने लिफ्टेड, लिफ्टेड का मतलब ऊपर पहुंचाना, ऊंचा उठा देना, कि इसमें कुछ एक ऐसी चीज है that lifted हर, जिस चीज ने इसको ऊंचा उठा दिया। ऑन मंडे 22 अगस्त 2005, सोमवार 22 अगस्त 2005 के दिन, ऑन मंडे 22 अगस्त 2005 के सोमवार 22 अगस्त 2005 का दिन, वो दिन एक ऐसा दिन था जिस दिन इस बालिका के अंदर, इस युवती Maria Sharapova के अंदर कुछ था जिस चीज ने इसको लिफ्टेड, ऊंचा उठा दिया, to the world number one position, संसार में पहले स्थान पर इन वुमेन्स टेनिस, महिला टेनिस के क्षेत्र में। वापस समझे, देखिए पूरा रिपीट करता हूं। And that something in her lifted her on Monday 22 August 2005 to the world number one position in women's tennis. अब देखिए कि world number one position in women tennis, महिला टेनिस के क्षेत्र में ऑन मंडे 22 अगस्त 2005, सोमवार 22 अगस्त 2005 के दिन, लिफ्टेड हर, इसको ऊंचा उठाया किसने, समथिंग, किसी एक चीज ने। तो अपन यहाँ कहना चाह रहे हैं कि इस बालिका में कुछ ना कुछ एक ऐसी चीज है जिस चीज के कारण 22 अगस्त 2005 सोमवार के दिन यह महिला टेनिस के क्षेत्र में दुनिया में नंबर वन स्थान पर पहुंच गई। क्लियर है? आगे देखिए, ऑल this happened, ये सब काम, ऑल this, ये सब, ये सब क्या, पैदा होने से लेकर उस महिला टेनिस के क्षेत्र में नंबर वन बनने तक का जो काम था, ये सारे के सारे काम in almost no time, in almost no time, almost no time का मतलब होता है ना के बराबर समय, बहुत ही अल्पकालीन समय में पूरे हुए।
कि इसके जन्म से लेकर महिला टेनिस के क्षेत्र में नंबर वन बनने तक की स्थिति लगभग ऑलमोस्ट नो टाइम, ना के बराबर समय में, एक जो क्षण भर का समय अपन कह सकते हैं, पलक झपकने जैसी स्थिति होती है, ऐसी स्थिति में पूरा हुआ। अर्थात पता ही नहीं चला कि कब ये दुनिया में महिला टेनिस के क्षेत्र में नंबर वन बन गई। Poised beyond her years, complete अर्थ है इसका, यहाँ से देखिए, पोइज्ड बियॉन्ड हर ईयर्स, अपनी उम्र से ज़्यादा उम्र के होने के बाद, अपनी उम्र से ज़्यादा उम्र के व्यक्तियों के बीच में, पोइज्ड बियॉन्ड हर ईयर्स, अपनी उम्र से ज़्यादा उम्र के व्यक्तियों के मध्य में the Siberian born teenager, Siberian, Siberia में बॉर्न पैदा हुई टीनेजर किशोरी ने took just four years, took लिए फोर ईयर, केवल चार वर्ष, एज अ प्रोफेशनल, एक पेशेवर खिलाड़ी के रूप में, to reach the pinnacle. Pinnacle का मतलब चोटी, यहाँ अपन अर्थ लगा सकते हैं पिनेकल चोटी या पराकाष्ठा। क्या? पराकाष्ठा, कि चोटी पर पहुंचने में, पराकाष्ठा पर पहुंचने में केवल चार वर्ष का समय लिया। मैं वापस रिपीट करता हूं, सुनना। पोइज्ड बियॉन्ड हर ईयर्स, अपनी उम्र से ज़्यादा उम्र के व्यक्तियों में, कहने का मतलब इससे पहले भी लोग टेनिस खेल रहे थे, इससे पहले भी महिलाएं टेनिस खेल रही थी, तो कहीं ना कहीं वो उम्र में और तजुर्बे में इस Maria Sharapova से ज़्यादा थी। तो अपनी उम्र से ज़्यादा उम्र के टेनिस खिलाड़ियों के बीच में the Siberian born teenager, Siberia में पैदा हुई इस Maria Sharapova नाम की बालिका ने टुक जस्ट फोर ईयर, केवल चार वर्षों का समय लिया एज अ प्रोफेशनल, एक पेशेवर खिलाड़ी के रूप में, टू रीच the pinnacle, संसार में सबसे ऊपर पहुंचने के लिए। पिनेकल चोटी, अब चोटी क्या होगी संसार में नंबर वन, इससे आगे तो कोई पोजीशन ही नहीं होगी। तो टेनिस के क्षेत्र में शिखर को छूने के लिए अपनी उम्र से ज़्यादा उम्र के टेनिस खिलाड़ियों के बीच में साइबेरिया में पैदा हुई Maria Sharapova नाम की इस किशोर बालिका ने महज चार वर्षों का समय लिया। चार वर्ष के समय के दौरान ही ये संसार में महिला टेनिस क्षेत्र में नंबर वन पोजीशन पर आ गई। क्लियर है, यहाँ तक क्लियर हुआ। इससे आगे चलते हैं, तो आगे के लिए इसको मैं स्लाइड अप कर लेता हूँ। देखिए ये Maria Sharapova क्या है, Maria Sharapova won the women single at Wimbledon in 2004। कि Maria Sharapova जिसने सन 2004 में women single at Wimbledon, Wimbledon जो प्रतियोगिता है उसमें महिला एकल का खिताब जीता था। कि सन 2004 में टेनिस क्षेत्र में विंबलडन जो प्रतियोगिता होती है उसमें एकल महिला के रूप में खिताब अर्जित किया था। ये उस समय की तस्वीर है। क्लियर है। तो देखिए आगे चलते हैं।
आगे चलते हैं तो मैं वापस यहाँ से अपनी पेंसिल ले लेता हूँ। देखिए how ever, how ever फिर भी, how ever फिर भी the rapid ascent, rapid, rapid का मतलब होता है तीव्र और असेंट, असेंट का मतलब होता है उन्नति, उत्थान, प्रगति। क्या मतलब होता है? उन्नति, उत्थान या प्रगति। मैं इसी के ऊपर लिख देता हूं कि देखिए how ever फिर भी the rapid ascent in a fiercely competitive world. Fiercely, fiercely का मतलब होता है अत्यधिक भयंकर, यहां अपन अर्थ लगा सकते हैं जबरदस्त। क्या लगा सकते हैं? जबरदस्त। और कॉम्पिटिटिव, कॉम्पिटिटिव का मतलब होता है प्रतिस्पर्धी। क्या होता है? प्रतिस्पर्धी, प्रतियोगिता भरा, प्रतियोगिता भरा वर्ल्ड संसार। क्लियर है? वापस चलते हैं। देखिए हाउएवर फिर भी the rapid ascent in a fiercely competitive world, इस फायर्सली जबरदस्त कॉम्पिटिटिव प्रतिस्पर्धी वर्ल्ड संसार में रैपिड बहुत तीव्र गति से असेंट प्रगति का पथ, कि इस जबरदस्त प्रतिस्पर्धापूर्ण संसार में प्रगति का जो एक तीव्र पथ स्थापित हुआ था वह पथ बिगेन प्रारंभ हुआ नाइन इयर्स बिफोर, नौ वर्ष पहले, with a level of sacrifice. Sacrifice का मतलब होता है बलिदान, कि इस जबरदस्त प्रतिस्पर्धा के संसार में, आ रहा है ना समझ में, समझना टिपिकल है वर्ड मीनिंग, कि इस जबरदस्त प्रतिभा के संसार में रैपिड असेंट उन्नति का पथ, प्रगति पर पहुंचने का जो पथ था वह पथ बिगेन नाइन इयर्स बिफोर, नौ वर्ष पहले प्रारंभ हुआ, with a level of sacrifice, बलिदान के एक स्तर के साथ। लेवल, लेवल का मतलब क्या है? स्तर। बलिदान के एक स्तर के साथ few children would be prepared to endure, ऐसा स्तर जिसको फ्यू चिल्ड्रन ना के बराबर बच्चे वुड बी प्रिपेयर तैयार होते हैं टू एंड्योर। एंड्योर का मतलब सहन करना, सहने के लिए। एंड्योर क्या है? सहन करना। क्लियर है ना? तो देखिए लेवल ऑफ सेक्रीफाइस, बलिदान का एक स्तर, जिस स्तर को फ्यू चिल्ड्रन ना के बराबर वुड बी प्रिपेयर तैयार होते हैं टू एंडर सहन करने के लिए। क्लियर है? वापस एक बार रिपीट करता हूं कि Maria Sharapova के लिए तीव्र प्रगति का, तीव्र उन्नति का जो पथ था इस प्रतिस्पर्धी संसार में, वह महज नौ वर्ष पहले एक ऐसे बलिदान के स्तर के साथ प्रारंभ हुआ जिस बलिदान के स्तर को इस संसार में ना के बराबर बच्चे सहने के लिए तैयार होते हैं।
देखिए लिटिल मारिया, इस छोटी सी मारिया नाम की लड़की ने had not yet celebrated her tenth birthday, had not yet celebrated, अभी मनाया भी नहीं था, हर टेंथ बर्थडे, अपना दसवां जन्मदिन। तो क्लियर हो गया इस चीज से कि जब इस लड़की ने अपना दसवां जन्मदिन भी नहीं बनाया था तो दस साल की भी नहीं थी, दस साल से कम की ही थी। तो देखिए लिटिल मारिया, इस छोटी सी मारिया नाम की बालिका ने had not yet celebrated her tenth birthday, अपना दसवां जन्मदिन भी नहीं बनाया था। When she was packed off, packed off, packed off का मतलब होता है भेज दिया गया। क्या है? भेज दिया गया। यहां अपन अर्थ लगा सकते हैं रवाना किया गया, रवाना किया गया कि इस छोटी सी लड़की ने अपना दसवां जन्मदिन भी नहीं बनाया था। When she was packed off, जब इसको पैक्ड ऑफ भेज दिया गया to train in the United State, United State की यात्रा पर। टू ट्रेन, टू ट्रेन का मतलब है रेलगाड़ी में, अर्थात रेलगाड़ी में क्या होगा, यात्रा ही होगी ना, और तो कुछ होगा ही नहीं। कि इस छोटी सी मारिया नाम की लड़की ने अपना दसवां जन्मदिन भी नहीं बनाया था, उससे पहले ही इस छोटी सी बालिका को packed off to train in the United State, United State की यात्रा पर भेज दिया गया, रवाना कर दिया गया। आगे देखिए, that trip to Florida, क्या? Florida, that trip to Florida, Florida की वो यात्रा विद हर फादर यूरी, जो इसने अपने पिता यूरी के साथ की। तो एक चीज और क्लियर होती है, Maria Sharapova के फादर का नाम क्या है? यूरी। कि that trip to Florida with her father Yuri, अपने पिता यूरी के साथ फ्लोरिडा की उस यात्रा ने लॉन्च, लॉन्च का मतलब खोल देना, क्या करना? खोल देना, जारी करना, प्रक्षेपण करना होता है लॉन्च। कि यूरी अपने पिता यूरी के साथ Maria Sharapova की फ्लोरिडा की यात्रा ने लॉन्च्ड हर, इसको खोल दिया, इसको रख दिया on the path of success, सफलता के रास्ते पर, एंड और स्टारडम, स्टारडम का मतलब होता है ख्याति, क्या होता है? ख्याति। ठीक है, मैं वापस एक बार रिपीट करता हूं। यहां देखिए लॉन्च, लॉन्च का अर्थ अपन लगा सकते हैं प्रशस्त करना, क्या लगा सकते हैं? प्रशस्त करना, लाकर रख देना। ठीक है, कि अपने पिता यूरी के साथ फ्लोरिडा की जो इसने यात्रा की थी, उस यात्रा ने इस लड़की को launch on the path of success and stardom, stardom ख्याति और सक्सेस, सफलता के रास्ते पर ला करके लॉन्च, प्रशस्त कर दिया, खड़ा कर दिया। आगे देखिए, but it also required a heart breaking, heart breaking, heart breaking का मतलब होता है हृदय विदारक। क्या मतलब होता है? हृदय विदारक।
हृदय विदारक अर्थात झकझोर कर रखने वाला, झक झोर कर रखने वाला, पूरी तरह से दुख उत्पन्न करने वाला, हार्ट ब्रेचिंग। देखिए, बट इट आल्सो रिक्वायर्ड, लेकिन इट इसके लिए, किसके लिए, वो सफलता और ख्याति के रास्ते पर चलने की बात। क्या है, पाथ और path to success and stardom, कि सफलता और ख्याति के रास्ते पर जो चलने की बात है, इस वाली बात के लिए रिक्वायर्ड आवश्यकता थी, जरूरत थी। A heart breaking two year separation, heart breaking हृदय विदारक, टू ईयर्स दो वर्ष के सेपरेशन अलगाव की, फ्रॉम हर मदर येलेना, अपनी माँ येलेना से, कि उस ख्याति और सफलता के रास्ते पर चलने के लिए इस लड़की को अपनी माँ येलेना से दो वर्ष के अलगाव को झेलना ही था, अर्थात दो वर्ष अपनी माँ येलेना से अलग रहना ही था। यदि ख्याति और सफलता चाहती है तो इस चीज के लिए इसको ये पता था कि मुझे दो वर्ष अपनी माँ येलेना से दूर रहना ही होगा। आगे देखिए, the latter was compelled to stay back in Siberia. The latter, अब यह लेटर, लेटर का मतलब है दूसरा, क्या है दूसरा, और दूसरा कौन है, दूसरा है मारिया की माँ। तो ये लेटर किसके लिए आया है यहाँ पर, शारापोवा की माँ के लिए। देखिए the latter was compelled, compelled, compelled का मतलब होता है बाध्य होना। क्या होता है, बाध्य होना। कि द लेटर वाज कंपेल्ड, जो दूसरा था अर्थात शारापोवा की जो माँ थी, वाज कंपेल्ड, वो पूरी तरह से बाध्य थी to stay back in Siberia, Siberia में रुकने के लिए, बिकॉज ऑफ वीजा रेस्ट्रिक्टेशन। क्यों? क्योंकि वीजा की पाबंदियां थी, रेस्ट्रिक्टेशन पाबंदियां, और वीजा, वीजा जानते हो, अन्य देश में रहने के लिए या घूमने के लिए कुछ समय की सरकारी मोहलत, वो कहलाती है वीजा। तो वीजा रेस्ट्रिक्टेशन, वीजा की पाबंदियों के कारण द लेटर, जो दूसरा कैंडिडेट था अर्थात शारापोवा की माँ, वाज कंपेल्ड, पूरी तरह से बाध्य थी to stay back in Siberia, Siberia में रुकने के लिए, अर्थात वीजा नहीं मिला इसलिए इसको अपनी माँ से दो वर्ष अलग रहना पड़ा, नहीं तो शायद कहीं ना कहीं माँ भी इसके साथ फ्लोरिडा चली जाती। आगे देखिए, the nine year old girl, नौ वर्ष की इस बालिका ने हैड ऑलरेडी लर्न्ड, पहले ही सीख लिया था, एन इम्पोर्टेंट लेसन, एक महत्वपूर्ण सबक इन लाइफ, जिंदगी का।
कि नौ वर्ष की इस Maria Sharapova नाम की बालिका ने हैड ऑलरेडी लर्न, पहले ही सीख लिया था an important lesson in life, जीवन का एक बहुत ही महत्वपूर्ण सबक। अब वो सबक क्या है? वो ये है that tennis excellence, that वो ये था कि टेनिस एक्सीलेंस, टेनिस के अंदर श्रेष्ठता, टेनिस एक्सीलेंस, टेनिस खेल की पराकाष्ठा, टेनिस खेल के अंदर श्रेष्ठ से श्रेष्ठ, would only come at a price, would only come प्राप्त किया जा सकता है एट अ प्राइस, किसी एक कीमत पर। कि इस लड़की ने इस चीज़ को बहुत ही जल्दी सीख लिया था कि यदि टेनिस के क्षेत्र में एक्सीलेंस शिखर पर पहुंचना है, श्रेष्ठता हासिल करनी है, तो इसके लिए कहीं ना कहीं कोई ना कोई कीमत चुकानी ही पड़ेगी। इस चीज़ को इस नौ वर्ष की बालिका ने बहुत ही जल्दी सीख लिया। क्लियर है? इससे आगे चलते हैं। तो देखिए आगे की लाइन जो है वो इस प्रकार से है, I used to be so lonely, Maria Sharapova recalls. Recalls, recalls का मतलब है यहाँ याद करना। क्या है? याद करना। Maria Sharapova recalls, Maria Sharapova याद करती है। बड़ी हो गई अब, जब इससे बातचीत की गई तो वो अपने बचपन को याद करती है और याद करते हुए वो कहती है I used to be so lonely, मैं अक्सर सो लोनली, सो लोनली का मतलब होता है दुखी अकेला, दुखी अकेला, कि I used to be so lonely, मैं अक्सर दुखी और अकेली रहा करती थी। I missed my mother terribly, terribly, terribly का मतलब होता है अत्यधिक भयंकर या बहुत ज़्यादा। I missed my mother terribly, मैं अपनी माँ को बहुत ज़्यादा याद करती थी, अकेली रहती थी, नौ वर्ष मेरी अवस्था थी, मैं अपनी माँ को बहुत ज़्यादा याद करती थी। My father was working as much as he could, मेरे पिता वॉज वर्किंग काम कर रहे थे, एज मच उतना, एज he could जितना वो कर सकते थे, to keep my tennis training, मेरे टेनिस के प्रशिक्षण को गोइंग ऑन लगातार जारी रखने के लिए, गोइंग ऑन लगातार जारी रखना, कि my father was working as much as he could to keep my tennis training going on, कि मेरे टेनिस के प्रशिक्षण को लगातार जारी रखने के लिए मेरे पिता उतना काम कर रहे थे जितना वो कर सकते थे। सो, इसलिए he could not see me either, वो भी मुझसे नहीं मिल सकते थे। सी मी, सी मी का मतलब मिलना, वो भी मुझे नहीं देख सकते थे, मुझसे मिल नहीं सकते थे। क्लियर है? तो आज के लिए इतना ही। इससे आगे के लेसन को अपन अगले वीडियो में बनेंगे। तब तक आप लगातार वीडियो रहें, देखते रहें। Stay healthy and stay safe.